अपने घर का मान रखना आन बान सान रखना अपने घर का मान रखना आन बान सान रखना जिन्दगी बिताना श्वाब इमान से दोले ये मजोरे ऐसे पेना पर कुछ नत कहना जार किस शुदान में जार किस शुदान में आन बान सान रखना आन बान से पेना जार किस शुदान रखना बेडी तु यहां एक जन्मदाता फिता को छोड़ करके जा रही है लेकिन जिस घर में तु जारी है वहां तुझे एक फिता में आएगा लेकिन धुनिया और उसे ससुर करके लेकिन बैनों जो बैन ससुरार के में जाने के बाद पर अपने ससुर के ससुर न माने करके पिता मानती है वो बेटी कभी ससुराल में दुठी नहीं रहती है पिता के समान अपनी ससुर जी को जानना माता के समान अपनी ससुर जी को पानना प्यारी समझना अपने जानों से ऐसी है पेवी दोनों देहना पर कुछ मत कहना जाके सश्वार में और बेटी सकफुलाज जा रही है एक आपना कथैर्स कंथ से भी कंथ तेरा और यह के समामिल हो अपने सासुर से कभी उची रवाज में बात बात करना और जब भी बोले तो ऐसा लड़े कि आगा घर में सोयर बोले इतना मीठा वेज़े सुंदर बोले कंद से भी कंद सितीरा को यह के समाह में हो वो ठौकी राली तेरी मधर मुझे कानी हो भलाई की बिनिया तेरी नेखी की न दुनिया तेरी भलाई की बिनिया तेरी नेखी की न दुनिया तेरी पेहिन के चली जात की सान से और बेटी सबसे बड़ी कार अगर बेटी की साती हो जाए तेरी मायके बालों की बढ़ाई कम होती है अगर बेटी के इंदर अच्छे संसकार है अच्छे भुल है तो मायके बालों की बढ़ाई होगी लोग कहेंगे भईया उनकी बितिया तो बहुत अच्छी है अच्छे खांदान से आई है अच्छे परिवार से आई है लेकिन कब? आदे जो अथिती घर भी करना सर्मकार को चुल करके लगिना अपना सारा परिवार को तोनों समय संध्या हवन जिनोरी जिनोरी में पुरिया में पुरिया तेरे आंगल की बज में पुरिया तेरे बिना लागे ना जियरा में पुरिया में पुरिया में पुरिया पुरिया याद नाये मेरे याद नाये मेरे पच्पन की में पुरिया में पुरिया में पुरिया तेरे आंगल की में पुरिया में पुरिया बेटी कहती है महिया, चले इस कहार पेरी दोली उठाए, चले जब बेटी चोड़ी रोती है